हेलो फ्रेंज में अनामिका मेरे किसेल में आप सभी का स्वागत है फ्रेंज दिवाले आ गया है हम अलग अलग का एशनेक्स बनाना शुरू कर दिये हैं तो फ्रेंज इस दिवाले के लिए हम शक्कर पारे की रेश्पी लेकर आए हैं शक्कर पारे बनाना बहुत ही आशान हो होता है और खाने में बहुत ही टेश्टी होता है इसे आप एर टाइट कंटेनर में भड़के दस से बारा दिन तक इसनेक्ष में ले सकते हैं तो फ्रेंड्स इस रेस्पी को आप जरूर ट्राई कीजिए और मेरी सेनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं शक्र पारे बनाने के लिए हमने जो इंग्रिदियंच दिया है वो है 200 ग्राम मेदा चार चमच शूजी आधा चमच नमक एक चमच बेकिंग पॉडर रिफाइन ओयल और 100 ग्राम हम यहाँ पे शक्र लिये हैं सबसे पहले हम शक्र को पिखला लेंगे पहले हम शक्र को ले लेंगे शक्र में हम पांच से छे चमच पानी डालेंगे पानी हमें ज्यादा नहीं डाला है और इसी में हम डालेंगे यह नमक बेकिंग शोड़ा और इसको हम अच्छे से शक्र के साथ मिक्स कर लेंगे हम सबकर को 3-4 मिनाट तक पिखलने के लिए छोड़ देंगे अगर आप पॉडर शुगर ले रही है तो वो तुड़न तैयार हो जाएगा जब तक सबकर पिखल रहा है तब तक हम एक ट्रे ले लेंगे ट्रे में हम मैदा को डाल देंगे मैदा में हम ये सुज्जी को मिक्स कर लेंगे और को मिक्स करके हम इसमें ढालेंगे तो यहाँ पर हम चार बड़े चमच क्योंao डालेंगे इसे हम ऑच्री मिक्स करेंगे महैन ढालना बहुत जरूरी होता है इसका भी पर्प्यक्त माप होना चाहिए नहीं तो तो यह खाश्टा नहीं होता है अच्छे से हम इसे मैश लेंगे तो ऐसे हम अधेलियों से देज करती हुए शारे गुठलियों को एक तम बाड़ी कीशे मैश लेंगे बिल्कुल मैदे में गुठली नहीं होनी चाहिए है हमने मैदे में अच्छे से मिक्स कर लिया है तो यहां पर 200 गराम मैदा में आपको 50 गराम घी या तेल डालना है तो यह परफिक्ट हो जाता है दूसरा पहसान यह भी होता है मैशने के बाद हम मुठी से मैदे को बाढ़ेंगे आप देख सकते हैं यह बंद जा रहा है तो यह कि एक माप है अपना माइंड डालने का अब चलिए हम इसे गूद लेते हैं तो हमने जो शक्कर वाली पानी तयार की थी उसमें से हम मैदे में डालेंगे और इसे हम अच्छे से गूदेंगे एक शॉफ्ट शडू तयार करना है हमें शक्कर पारे के लिए थोड़ा थोड़ा शक्कर का पानी यानि यह श्मिश्रन को डालते हुए और मैदे को गूदेंगे एक बात ध्यान में रखके शक्कर में पानी एड करना है कि हमें जितना पानी डाला है सबी पानी को मैदे में यूजा जाना चाहिए तो ध्यान से हम पानी डालेंगे कम रहेगा तो उपर से डाल लेंगे पर ज्यादा होगा तो शक्कर की मात्रा कम हो जाएगी तो आपने देख लिया हमने चार्चमत पानी डाला था मैदे ने सभी पानी को अपजोब कर लिया है अब इसे हम ऐसे मसल दे हुई एक अच्छा सा डू तयार कर लेंगे हमने मसल मसल की मेरे का एक अच्छा सा डू तयार कर लिया है यह न जादा हाड है न जादा शॉफ्ट है मेडियम तरकर रो हमें तयार करना है अब हम एक बॉल से कभर करके इसे 20-25 मिनट के लिए रेश्ट करने के लिए छोड़ देंगे इससे क्या होता है अपनी शक्रपाड़े का शिप अच्छे से तयार होता है 20-25 मिनिट हो चुका है चलिए हम एक बार डो को चेक कर लेते हैं डो अपना अच्छे से फूल चुका है अब हम इसे प्लेट फॉर्म पे ही निकाल लेंगे प्लेट फॉर्म एकदम नीट होना चाहिए फिर हम एक बारी से मसल लेंगे अब देख सकते हैं, अपना डो जो है एकड़म अच्छे से फूला है, हमने डो को मसल लिया, अब इसके हम दो पीचेस में ले लेंगे, एक रख देते हैं, एक को हम ऐसे फ्रेस करके लोई बना लेंगे, तो चलिए हम इसे बेलन की मदद से बेल लेते हैं, घुमाते हुए इसे हम बेल लेंगे, तो हमें इसे थोड़ा शा मोटा ही बेलना है, यानि कि मोटी भाखड़ी हम जैसे बनाते हैं, उसे साइज से हमें बेलना है, एक बड़ा आपको दिथा देती हैं, आप देख सकते हैं, इतना मोटा बेलना है, अब हम एक चाकू की मदद से इसको काट लेंगे, ऐसे हम, अपने मन पसंद के साइज का हम, शकर पाड़े का शेव दे सकते हैं, अब हम फिर अपोजिट साइट से ऐसे काट लेंगे, इवीवाली में हर घड़ में बनता है, बस्ते बहुत पसंद करते हैं, तो हमने शकर पाड़ा को काट लिया, अब चलते हैं, गैस के तरफ, गैस पे हम, तेल गड़म होने के लिए रख दिये हैं, जब तक तेल गड़म हो रहा है, तब तक हम उपना शकर पाड़े को एक चमस में भढ़के उठा लेंगे, तो हम एक एक सब करवाड़ा को ऐसे उठा के एक घड़नी में रखते जाएंगी, आप कोई भी ट्रे में रख सकते हैं, ऐसा पुछ नहीं है, कितना अच्छा सेप में तैयार हो रहा है, जैसे पनीर का टुकरा है, वैसे हमें सिकाटर खा है, तो अब थोड़ा सा सवधानी बढ़ते हैं, तो बहुत बढ़ियां तैयार कर सकते हैं शकर पाड़े को, तैल हमें जादा गरम नहीं होने देना है, इसमें मेडियम हीट होना चाहिए, तभी हम शकर पाड़े को छोड़ेंगे, तो आपको एक शकर पाड़े डाल के भी खा रहे हैं, यह देखिए, जल्दी से उठ भी नहीं रहा है, और धीरे धीरे तैल में बबल्स भी आ रहे हैं तो बस हमें ऐसे ही तेल गरम होना चाहिए, क्योंकि जादा गरम रहा तो उपर से ब्राउन हो जाएगा और अंदर से यह क्रिश्पी नहीं होगा, अब हम इस तेल में सभी शकर पाड़े को छोड़ देंगे, इस बात का आप भ्यान जरूर रखिएगा, तेल हमें जादा हि मेडियम गरम रहेगा, तो ही अच्छे से फ्राई हो पाएगा, एक बाड में जितना आ सकीगा, हम उतना छोड़ देंगे अभी हमें इसे चलाना नहीं है, जब तक ये अच्छे से पक्के तेल के उपर तैड़ने नहीं लगे, तब तक हम इसे चूना नहीं है हाँ, तेल ज्यादा ठंडा लगे, तो आप 10 सेकेंड के लिए फ्लेम को तेज करके, हीट कर लीजिए, मेडियम, फिर स्लो करके इसे फ्राई होने दीजिए आप देख सकते हैं, सकट पाड़े तैड़ के उपर आ गये हैं, तो हम इसे एक बाड उलट लेंगे आप देखिए, इसमें एक एक लेयर अलग अलग दीख रहा है, तो ये आप समझ सकते हैं कितना क्रिश्पी होगा, अब हमें सर्षी, सर्षी को एक बाड उलट लेना है, और ऐसे ही हम मेडियम फ्रेम पे, दुसरे साइट से भी इसे सेकेंगे, इसे 10 से 12 मिनट लग जाता है एक पैस तैयार करने में, हमने उलट-उलट के दोनों साइट से सेंख लिया है, आप देश सकते हैं इसका कलर कितना बढ़िया आया है, अब हम इसे चढ़ने की मदब से ऐसे टेरा करते हुए निकाल लेंगे, तो आप देख सकते हैं, शक्कर पाड़े की एक एक लेयर आपको खुली-खुली दीख रही है, एक इतना फ्रेश भी होगा, ठना होने पर ओभी मैं आपको दिखा दूँगी, तो ऐसे ही हम बागी के वैस टाई कर लेंगे, शक्कर पाड़े बनकर तयार हो गए हैं, तो आप ध्यान से देखिए, एक देखने में कितना शुन्दर, इसे हम एक शक्कर पाड़े को तोड़के दिखाएंगे, आप देख सकते हैं, इसकी एक एक लेयर उभरके आई हैं, और ऐसे हम मीश दिये, तो ये एक दम अलग बहुत ही डेश्टी लगता है, उपर से क्रीश्पी, अंदर से जोशी, इसे आप 15 दिन तक आराम से नास्ते में ले सकते हैं, तो फ्रेंड्स इस रेश्पी को आप जरू ठ्राए कीजिए, और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और क लेटा वाहत्टी ले जडिए, और मेरे बना कीजिए, और क्रीश इसाम, और से क्रीश्ते मेरे लेक टेशो हैं, या उर